इंदौर लोकायुक्त ने मंगलवार रात कार्रवाई करते हुए एमआईजी थाने पर पदस्थ दो पुलिसकर्मियों को चालीस हजार की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया, जहां चालीस हजार में से पंद्रह हजार देना तय हुआ था, मगर दोनों आरक्षकों को लोकायुक्त की भनक लग गई थी, जहां दोनों आरक्षक मौके से भाग निकले, जिनकी लोकायुक्त पुलिस अब तलाश कर रही है। दरअसल इंदौर लोकायुक्त को एक महिला फरियादी ने शिकायत की थी कि एमआईजी थाने में पदस्थ दो आरक्षक श्याम जाट और धीरेन्द्र डांगी ने महिला के पति को छोड़ने के एवज में चालीस हजार रुपयों की मांग की थी, जिसके बाद पीड़ित महिला ने लोकायुक्त पुलिस की शरण ली और चालीस हजार में से पहली किश्त के पंद्रह हजार रुपए देना तय हुआ और बाकी पैसे बाद में लेने का दोनों आरक्षकों ने बोला। खास बात ये रही कि पुलिसकर्मियों को लोकायुक्त पुलिस की भनक लग गई थी, जिसके चलते दोनों मौके से भाग निकले। वहीं लोकायुक्त पुलिस दोनों आरक्षक श्याम जाट और धीरेन्द्र डांगी की तलाश कर रही है।
कल 26 जुलाई को जो है पुलिस अधीक्षक महोदय के समक्ष एक शिकायत प्राप्त हुई थी, जिसमें ये बताया गया था कि एमआईजी थाने के कुछ पुलिस वाले हैं, वो एक व्यक्ति को उठा के ले आए हैं और उसको छोड़ने के एवज में एक लाख रुपए रिश्वत की मांग कर रहे हैं, जिस पर रिकॉर्डिंग कराई गई थी। रिकॉर्डिंग में जो है दो आरक्षक बात करते हुए, लेन देन की बात करते हुए पाए गए थे, जिसमें ट्रैप दल का गठन किया गया और जो है उसमें उनने चालीस हज़ार रुपये की रिश्वत लेना तय किया गया था। पंद्रह हज़ार रुपये की रिश्वत लेते हुए वो उसको छोड़ रहे थे और फिर उसके बाद की राशि जो है बाद में उनसे लेना तय हुआ था। महिला टीना टेटवाल है, जिसके पति ऑटो डील में, विश्वास ऑटो डील है यहाँ कोई एक, उसमें काम करते हैं और उन्होंने देवास के किसी आइसर के वाहन मालिक की गाड़ी को यहीं खजराना स्थित किसी व्यक्ति को डील कराई थी उसकी। उसका ये कहना था कि ये डील मैंने मतलब बीच में नहीं था वो, उसने आपस में करा दी। फिर वो जो उनकी डील हुई उसमें वो उसमें जो बैंक का फाइनेंस था और इसके अलावा दो लाख रुपए की और राशि की डील हुई, तो वो दो लाख रुपए की राशि देवास वाली पार्टी को मिल गई थी। इसके बाद उसने जो यहाँ खजराना वाली पार्टी थी, इसने उसमें जो जो पैसे थे उसके बैंक वाले वो जमा करने बंद कर दिए, तो उनका फिर से कोई डिस्प्यूट हुआ। उसने इसकी शिकायत की होगी थाने पे, तो चूँकि इसने बीच में ये कपिल टेटवाल जो अंदर इसको उठा के ले गए थे एमआई थाने वाले, ये बीच में था, तो इसी कारण इससे पूछताछ के लिए इसको लाए होंगे। उसको छोड़ने के एवज में ये सारा रिश्वत की राशि इनके द्वारा मांग की जा रही थी।
आरोपी सर इसमें कौन किससे बनाया?
इसमें दो आरक्षक अभी प्रारंभिक तौर पे आरोपी बने हैं, श्याम जाट और नीरेंद्र दांगी। और नीरेंद्र दांगी।
नीरज।
इसके अलावा महिला दो थानेदारों का भी नाम ले रही थी, उनको भी अभी विवेचना में पता लगेगा उनकी क्या भूमिका है। अभी इतना ही हुआ है इसमें।
वहीं मामले में पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी मिश्र का कहना है कि ऐसे मामले में पुलिस जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम कर रही है, किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। इंदौर पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी मिश्र ने तत्काल प्रभाव से दोनों आरक्षक को सस्पेंड कर जांच शुरू कर दी है। वहीं दो सब इंस्पेक्टर राम शाक्य और टैगोर को भी रिश्वत के मामले में आरोपी बनाया गया।
उसमें शिकायत आने पर तत्काल जो दोषी पुलिसकर्मी थे उन्हें निलंबित किया गया है और उनके खिलाफ विभागीय जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसमें इसमें निश्चित तौर पर पुलिस जीरो टॉलरेंस पर काम कर रही है और पूर्व में भी अगर कभी कोई शिकायत प्राप्त हुई है तो तत्काल उसमें कार्रवाई की गई है। पुलिस में मुख्य तौर पर प्रतिदिन ऐसे शिकायतों पर ऑर्डरली रूम के द्वारा लगातार सुनवाई की जाती है, जिस तरह की जो कार्रवाइयाँ होती हैं लगातार पुलिस करती है और इस तरह के शिकायतों पर भी पुलिस ने जीरो टॉलरेंस पर काम किया है। अब ये शिकायतें कल आई हैं, प्रारंभिक तौर पर इसमें कुछ तथ्य पाए गए हैं जिसके आधार पर कार्रवाई की गई है और जैसे ही सूचना मिली इसमें दोषी पुलिसकर्मियों को निलंबित करके विभागीय जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसमें कठोरतम कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। इसमें दो पुलिसकर्मियों को तत्काल निलंबित।
वहीं अब आने वाले वक्त में अन्य दो सब इंस्पेक्टर्स पर भी निलंबन की कार्रवाई की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि लोकायुक्त पुलिस ने उन्हें भी आरोपी बनाया है। Bureau report, MP news, Indore.